कि अलो दोस्तों डिस्टन्स इच्छा के ऑनलाइन किलास में मैं सल्मान अली आप सभी का स्वागत करता हूं जैसा कि आपने देखा मैं पहली किलास वर्ड माला के उपर ती वह जो मैंने सर और वेंजन के उपर चर्चा की थी ठीक है जो बचा हुआ बागे हो मैं आज उसका कंप्लीट करता हूं तीक है आज हम बात करते हैं आयोगवा के उपर आयोगवा जो परिच्छा की दरिश्टी से काभी मैत पोड़ है अगर आयोगवा की संख्या पूछ दे तो आप कितनी बताएंगे आयोगवा की संख्या दो है कौन-कौन अंग और आहा ठीक इसको अनुसार कहते हैं और इसको घिसर कहते हैं ऐयोगवा परियोग हिंदी में तो होता लेकिन इसको जगए disaster में और कोना ही विंजन में और अयोग्वा का नाम इनकी संग्या कितनी है अंग और आ इसे अनुसार कहते है और इसे विसर कहते हैं ठीक है अनुसार को कायशे डिनोट करते हैं अनुसार को किसी स्वर के ओपर बिंदी इसे अनुसार कहते हैं जैसे एक्जांपल की तोर पे अंग और रंग ठीक अब विशर जिसके अंत में विशर गो जैसे प्राता और अता ठीक इसका प्रियोग तत्सम में होता है इसका प्रियोग तत्सम में होता है अनुसार का भी प्रियोग तत्सम में होता है किलिए अब हम फिर से द्वारा बात कर लेते हैं अयोगवा अयोगवा कि स लेकिन ना पेनस्वर और नाही बिंजन ने इनको रखा गया है ठीक किलियर और आयोगवा का नाम किस ने ते यह कि सुरी दास बाच पेजिन दिया है एक अनुसार जैसे अंग और रंग इसका एक्जामपल की तोर पे अब विसर जैसे प्राता और अता इसको एक्जामपल की ठीक दिख किलियर है जैसा कि आपने देखा हाह के उपर जो बिंदी लगी हो यह अनुसार को को पर दर्सित कर रही है किलियर अब जैसे कि ता के आंगे जो दो बिंदी लगी हुई है यह किसको पर दर्सित कर रही है विसर को पर दर्सित कर रही है ता के बाद जो यह पर बिंदू लगी हुई है दो यह किसको पर दर्सित कर रही है विसर को पर दर्सित कर रही है किलियर जैसा कि आपने देखा penal अभी हमने अनुसार विसर्ग के उपर चर्चा की ये अनुसार और ये विसर्ग इसके उपर तो हम चर्चा करे चुके हैं आगे मैं बात करते हैं अनुनासिक की इसके अंतर के ये चंद кра atra you और मुठ है ठिक अनुनासिक के अंदर के चंद बिंदू ठीक इसका प्रियोग तद्वों में होता है अब आगे बात कर लेते हैं निर्नुनासिक और अनुनासिक इसका कोई सिंबल नहीं होता है कोई चिन नहीं होता इसे जैसे आ ये इसके अंतरगत आते हैं अनुसार और विसर के हम चर्चा करी चुके हैं आगे अनुनासिक इसको चंद बिंदू से हम प्रिदर्सित करते हैं जैसे चांद और मू और अनुनासिक का प्रियोग तद्वों सब्दों में किया जाता है अब हम बात करते हैं निर्नुनासिक और अनुनासिक इसके अंतरकत कोई भी चिन का प्रियोग नहीं होता है जैसे आ ई उ ये निर्नुनासिक और अनुनासिक इसको कहते हैं ठीक किलियर आंगे और चर्चा करते हैं जैसा कि आपने देखा वड़माला में हमने सविर और मिंजन सविर के हमने बेध पड़ाएठेॡ जैसे हिरो सर दीग सर लुक्त सर ठीक है वह मातरा काल के आदार पर थे ठीक है अब ऐसे हम बात करते हैं जीवा के आदार पर स्वर के बेद ठीक है जीवा के आदार पर स्वर के कितने बेद हैं तीन बेद पहला अग्रसर, दूसरा मदसर, तीसरा पसर, ठीक आप अग्रसर के बात करते हैं, अग्रसर कहते किसे हैं, जिन सरों का उचारल करते समय जीव का अग्रबार कार करता है, ठीक, जिन सरों का उचारल करते समय जीव का अग्रबार कार करता है, उन्हें अग्रसर कहते हैं, इनके सर मद्द सर किसे कहते हैं जिन सवरों का उच्छार करते समय जीव का मद्द बागकार करता है उन्हें मद्द सर कहते हैं इसके अंतरकेट कौन से पढ़ आता है ठीक तीसरा पस्वर पस्वर के मानिया होता है पिछला जिन स्वरों का उच्छारल करते समय जीव का पिछला बाक्तार करता है उन्हें पस्वर कहते हैं ठीक अब इसके अंतर के कौन-कौन से पढ़ आते हैं आ, उ, बढ़ाऊ, ओ, और आउ, ठीक, किलियर, जीवा के आधार पस्वर के तीन बेद हैं पहला अग्रश्वर, मदश्वर, पस्वर, ठीक, अग्रश्वर किसे कहते हैं जिन स्वरों का उचारल करते समय जीव का अग्र भाग कार करता है उन्हें अगर संबस्णहों करते समय जीव का मध बाग करता है उन्हें मधुसर कहते हैं इसके अंतर काता है वाली जीव का और करता है उन्हें पश्वर कहते हैं इसके अंतर के ताने वाले बढ़ आ उ बढ़ा हूँ ओ और अव ठीक मुखदार खुलने के आदार पर सुर के बेद, अभी उने बात की थी, जीवा के आदार पर सुर के बेद, अभी है, मुखदार खुलने के आदार पर सुर के बेद, कितने बेद है, चार बेद है, कौन कौन, पहला वीबरत, पहला वीबरत, दूसरा अर्द वीबरत, तीसरा सं संब्रत चौट्र अर्ध संब्रत ठीक है आब हम बात कर लेते बीब्रत की जिन शरोगा उच्छल करते समय विब्रत के माने क्या होता खुला ओपिन अब इसकी बात करते हैं फिल इंद बात की जिन शरोगा उच्छल करते समय मुक्षदार लगब ऊपोरा एक पुरा रहता है है उन्हें बीप्रत कहते हैं इसके अंतरकत आने वाले बड़ बड़ा थिख किलिया दूसरा अर्द भीप्रत अब इसे क्या अब इसकी डिफिनिशन जनबात कर लेते जिन सुरों लगबुक आदा खुलता है ठीक उन्हें अर्ध बीप्रत कहते हैं इसके अंतरकत आने वाले बढ़ आ, आई और आउ ठीक संब्रत, तीसरा, संब्रत के माने हुदा, पिलोज बंद, जिन सरों का उचाल करते समय, मुखदार बंद रहता है, उन्हें संब्रत कहते हैं, जैसे इ, बड़ी इ, उ, बड़ा हूँ, बोल के देख लिए, उ, बड़ी इ, उ, तो बंद रहता है, ठीक, किलियर, हम आगे बात क करते समय, हमारा मुखदार लगबग आदा बंद रहता है, ठीक, उन्हें अर्धसंब्रत कहते हैं, इसके अंतरकत आने वाले बड़, ए और ओ, ठीक, क्लियर, अब आँगे और बात करते हैं, होंटों की इस्तिती के आदार पर स्वर के बेद, होंटों की इस्तिती के आदार नहीं होते हैं, आवाने नहीं, ब्रत्मुखी माने गोलाकार, जिन सरों को चल करते समय, होंट गोलाकार नहीं होते हैं, उन्हें अब ब्रत्मुखी स्वर कहते हैं, इनके अंतरकत आने वाले बड़, आ, बड़ा, ई, बड़ी, ए, आ, ठीक, दूसरी बात करते हैं, दूसरा हुण कि गयल